नमस्कार दोस्तों, और Study with Gyan Prakash में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। बीएड वर्सेस बीएसटीसी पर रीट के मामले में कल सुनवाई हुई है और ये जो मामला है ये काफ़ी अहम है, ख़ासतौर से बीएड और बीएसटीसी में कौन एलिजिबल रहेगा प्राइमरी के लिए। कई बार आप लोगों ने सवाल पूछा है, तो मुझे लगता है कि दोनों की ही जीत यहाँ पर होने वाली है, क्योंकि बीएड न्यू एजुकेशन पॉलिसी के मुताबिक एक अनिवार्य शर्त है शिक्षक बनने के लिए, और उसमें भी बीएसटीसी यानी कि जो डीएलएड है, जिसको आप डीएलएड कहते हैं आप, कई राज्यों में इसे बीटीसी भी कहा जाता है। तो ये जो ट्रेनिंग दी जाती है दो साल की, ये स्पेशली जो है प्राइमरी टीचर के लिए होती है। तो दोनों को ही अवसर उपलब्ध होंगे, ऐसा अनुमान है मेरा। फिलहाल अभी जो है यहाँ पर जो सुनवाई चल रही है उसका जजमेंट आने में थोड़ा वक्त लगेगा। बीएड और बीएसटीसी मैटर पर रीट की जो सुनवाई हुई है उसके बारे में एक अपडेट निकल कर सामने आ रही है। और जैसा कि आप लोग जानते हैं फ्रेंड्स कि KVS PRT का रिजल्ट भी दो तरीके से तैयार करके रख लिया गया है। एक रिजल्ट में बीएड को इंक्लूड करके, यानी कि बीएड और डीएलएड दोनों को इंक्लूड करके एक लिस्ट बना ली गई है, और साथ ही साथ जो दूसरी लिस्ट है उसमें केवल डीएलएड को ही शामिल किया गया है, यानी कि उसमें से बीएड को बाहर कर दिया गया है, जैसा कि राजस्थान में आदेश आया था उसके मुताबिक। तो यहाँ पर जो रिजल्ट है बिल्कुल तैयार है, और जैसे ये डिसीजन आता है, डिसीजन के बाद रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा। तो रिजल्ट कब तक जारी होगा? देखो फ्रेंड्स, ये जुलाई का अंतिम सप्ताह है और यहाँ पर जो न्यूज़ मिल रही है वो आप देख लीजिए। तो यहाँ पर न्यूज़ आ रही है कि सुप्रीम कोर्ट में शिक्षक भर्ती प्रथम level BEd versus DElEd case की सुनवाई कोर्ट नंबर छः में जस्टिस अनिरुद्ध बोस की बेंच में आइटम नंबर ट्वेंटी पर हुई है। सुनवाई में एनसीटीई अधिसूचना रिजर्व फैसले पर भी चर्चा हुई है। सुनवाई के बाद नेक्स्ट डेट दो सप्ताह बाद की दी गई है। तो एक सप्ताह तो आपका यही है, अगला सप्ताह जो है अगस्त का। तो अगस्त के पहले सप्ताह में इस पर सुनवाई होगी, जो अगली सुनवाई होगी। और अगर उस समय डिसीजन आ जाता है तो उसके बाद KVS का जो PRT का रिजल्ट है वो भी डिक्लेयर किया जा सकता है। फिलहाल फ्रेंड्स यहाँ पर मैं विश करता हूँ कि सभी की जीत हो, क्योंकि एजुकेशन का मामला है और जितने भी अभ्यर्थी वर्तमान समय में एक जॉब के लिए प्रयास कर रहे हैं, उन्होंने अपना काफ़ी समय दिया हुआ है, तो उनके समय का प्रतिफल उन्हें मिलना चाहिए। फिलहाल सारी बातें जजमेंट आने के बाद ही क्लियर होंगी कि क्या फैसला आया, और मुझे लगता है कि सभी के लिए यहाँ पर न्याय होगा। तो फ्रेंड्स आगे बढ़ते हैं और यहाँ पर देखो एक खबर निकल के आ रही है, जैसा कि आप लोगों ने जानना चाहता कि उत्तर प्रदेश में जो पुलिस भर्ती आने वाली है उसके बारे में क्या अपडेट है, क्योंकि जुलाई के महीने में नोटिफिकेशन जारी होना था और नोटिफिकेशन लगभग तिरपन हज़ार पदों पर, तिरपन हज़ार कांस्टेबल के पद थे जिस पर विज्ञापन जारी किया जाना था, लेकिन जुलाई तो बीतने को है और अभी तक जो पुलिस भर्ती है उत्तर प्रदेश में उसके बारे में कोई भी अपडेट निकलकर सामने नहीं आ रही है फ्रेंड्स। तो इसके बारे में आपको बता दें, फिलहाल कुछ लोगों ने यहाँ पर मांग ये भी उठाई थी कि क्योंकि पिछले कई सालों से उत्तर प्रदेश में कोई भी पुलिस भर्ती नहीं हुई है तो जो एज लिमिट होती है वो भी बढ़ाया जाना चाहिए, इसके बारे में भी मांग की जा रही है। फिलहाल आपको बता दें कि कांस्टेबल के कुल लगभग तिरपन हज़ार पदों पर नोटिफिकेशन जुलाई में जारी करने की बात की जा रही थी, लेकिन अभी फ़िलहाल इसके बारे में कोई खास जानकारी निकल के नहीं आ रही है कि नोटिफिकेशन कब तक आएगा। हाँ, उम्र सीमा को बढ़ाने को लेकर उम्मीदवार लगातार सरकार से मांग कर रहे हैं और अभी तक उम्र सीमा, लिखित परीक्षा और नोटिफिकेशन संबंधी कोई जानकारी नहीं आई है। तो होप गुड कि हो सकता है कि उम्र सीमा में कुछ छूट आप लोगों को मिल सकती है। जैसा कि आप जानते हैं कि पिछले वर्ष के नोटिफिकेशन से माना जा सकता है कि इन पदों के लिए यानी कांस्टेबल के लिए बारहवीं पास की योग्यता ही मांगी जाएगी, बाकी तो जानते ही आप फिजिकल वगैरह होता है। तो फ्रेंड्स, अभी जो कुल वैकेंसीज हैं उसके बारे में बात करें तो एसआई के यूपी पुलिस में जो नागरिक पुलिस एसआई के कुल दो हज़ार चार सौ उनहत्तर पदों पर भर्ती होनी है और इसके अलावा जो बावन हज़ार छः सौ निन्यानवे कांस्टेबल के पद हैं और दो हज़ार चार सौ तीस पद रेडियो संवर्ग के हैं, पाँच सौ पैंतालीस लिपिक संवर्ग के हैं, साथ ही साथ नौ सौ सत्ताईस कंप्यूटर ऑपरेटर प्रोग्रामर के पदों पर भर्ती की प्रक्रिया विभिन्न स्तरों पर चल रही है। तो फिलहाल यही न्यूज़ अपडेट है और अभी नोटिफिकेशन कब तक आएगा इसके बारे में कोई खास जानकारी नहीं है। यूपीपीएससी भर्ती सीबीआई जांच के बीच अपर निजी सचिव जो हैं वो परमानेंट कर दिए गए हैं, क्योंकि उनका जो प्रोबेशन पीरियड था दो साल का वो पूरा हो रहा था, तो उनका जो है अस्थायीकरण कर दिया गया। आप जानते ही हैं कि इसी मैटर पर सीबीआई अभी अपनी जांच जो है वो जारी रखे है। तो यहाँ पर ये कहा गया है कि ये फ़िलहाल तो अस्थायी कर दिए गए हैं, लेकिन यहाँ पर यह भी कहा जा रहा है कि सीबीआई जांच के साथ साथ न्यायालय में चल रहे वाद के अंतिम निर्णय के अधीन इनका जो अस्थायी करना है वो होगा। उन्होंने ये भी कहा कि अगर निजी सचिवों की शैक्षिक योग्यता अर्हता के संबंध में कोई प्रतिकूल तथ्य सामने आएगा तो इनका जो अस्थायीकरण है वो शून्य कर दिया जाएगा। तो मतलब सीबीआई जांच के बीच अपर निजी सचिव जो हैं वो अस्थायी किए गए हैं, लेकिन सशर्त शर्त ये लगाई गई है कि अगर कोई प्रतिकूल तथ्य आएगा तो इनका जो अस्थायीकरण है वो शून्य घोषित कर दिया जाएगा। ये बात यहाँ पर कही जा रही है। तो फ्रेंड्स आगे बढ़ते हैं और फिलहाल अब, अब जो न्यूज़ मैं आपको बताने वाला हूँ उसे पाप कहते हैं। देखो क्या होता है ना, लोगों का विश्वास जीतना, फिर विश्वास को तोड़ देना और फिर किसी की पूरे जीवन भर की जो कमाई है, जो उसकी पूंजी है, उसको लूट लेना, इसे ही पाप कहा जाता है। आपने भी देखा होगा कई बार भी, कई बार आपके व्हाट्सएप पर या एसएमएस के थ्रू या आपने कहीं सर्च किया होगा पार्ट टाइम जॉब के लिए, तो आपको एक लिंक आता है और उस लिंक के माध्यम से आपसे आपकी सारी जानकारी कलेक्ट करवाई जाती है।
बैंक अकाउंट के डिटेल्स मांगे जाते हैं। कई बार कुछ लोगों से उनका यूपीआई नंबर तक ले लिया जाता है और कभी न कभी उनसे पासवर्ड भी मांग लिया जाता है। बस यहीं पर जो लोग होते हैं वो गलती कर जाते हैं, जैसे ही वो अपना पासवर्ड या ओटीपी शेयर करते हैं, मामला जो है वो बस फंस जाता है। अभी मैं बताऊं तो दो दिन पहले जो मेरा अकाउंट है, बैंक अकाउंट, उसमें लॉगिन करने के लिए कहीं से किसी ने बहुत ही प्रयास किया है। मतलब सबसे पहले तो गलत ओ टी पी डालते डालते ओ टी पी वाला जो एक्सेस था वो जब ब्लॉक हो गया, तो फिर उसके बाद प्रोफाइल पासवर्ड वगैरह सेट करना उसने मतलब सिक्योरिटी क्वेश्चन के माध्यम से आ, मतलब अकाउंट में लॉगिन करने का प्रयास किया। फ़िलहाल तो सब कुछ मैंने चेंज कर दिया कि चलो भाई, लेकिन सभी लोगों को ये जानकारी नहीं होती है। अभी मेरे एक परिचित के पास दो दिनों से फ़ोन आ रहा था कि अपना पेटीएम का जो ओ टी जो एक ओ टी पी जा रही है पे आपके पेटीएम अकाउंट की, वो बता दो क्योंकि आपका जो पेटीएम अकाउंट है वो अपग्रेड किया जाएगा। उन्होंने ओटीपी नहीं बताई तो फिर उनका अकाउंट गलत एक्टिविटी करके ब्लॉक कर दिया गया। फ़िलहाल वो तो खुल जाता है, लेकिन यहाँ पर आप बिल्कुल सावधान रहें। पार्ट टाइम जॉब के नाम पर आप लोग, आपसे भी लोग जो है इसी प्रकार की जानकारी कलेक्ट करवाएंगे और जब आप दे देंगे तो फिर जो कुछ आपके अकाउंट में है वो भी बिल्कुल साफ़ कर दिया जाएगा। तो बहुत ही सावधान रहने की ज़रूरत है। सबसे बड़ी बात तो ये होती है कि आप जो एक पब्लिक नंबर यूज करते हैं उसको किसी बैंक अकाउंट से ना ऐड करें, और जो बैंक अकाउंट से नंबर आप ऐड करें वो पब्लिक ना करें। सिक्योरिटी का एक पहला टिप्स तो ये भी हो सकता है। दूसरा ये कि ओटीपी तो किसी शर्त पर किसी को ना बताएं, चाहे दुनिया उलट पलट जाए, ओटीपी नहीं बतानी है तो नहीं बतानी है। और इसके बाद एक चीज़ और भी है कि आप खुद ही समझिए, अगर कोई संदिग्ध जानकारी आपसे मांगी जा रही है, आपसे व्यक्तिगत पर्सनल जानकारी मांगी जा रही है, जो भी ऑथेंटिक कंपनियां होती हैं वो आपसे आपका व्यक्तिगत जो जानकारी है वो कभी भी नहीं। और देखो समझ में आ जाता है कि अगर कोई आपको व्हाट्सएप पर लिंक भेज रहा है तो वो लिंक फर्जी ही होगा, क्योंकि व्हाट्सएप वगैरह पर नहीं। और आप बेहतर होगा कि आज के ज़माने में बहुत सारे काम ऐसे हैं जो कि ऑनलाइन आप बहुत ही ईमानदारी के साथ घर बैठ के कर सकते हैं और इसके लिए आपको किसी से पूछने की ज़रूरत नहीं है। आप यूट्यूब पर जाकर सर्च करेंगे कि ऑनलाइन कैसे कैसे आप पैसे कमा सकते हैं तो आपको तमाम आइडिया वहाँ से मिल जाएगा और वहाँ से आप अपना कुछ शुरू कर सकते हैं। आजकल तो लोग ऑनलाइन किताबें बेच रहे हैं, ऑनलाइन बागवानी कर रहे हैं, ऑनलाइन वो लोग कंटेंट टाइपिंग वाला काम कर रहे हैं। यूट्यूब खुद ही एक सशक्त माध्यम है। अगर आपके अंदर कुछ करने का जुनून है तो आप उसको भी यूट्यूब पर वीडियो बना के आप कमा सकते हैं। तो तमाम चीज़ें हैं, तो इन फ्रॉडों के चक्कर में आपको नहीं आना है। फ़िलहाल ऐसे लोगों के साथ भगवान क्या करते हैं तो भगवान ही जाने। मैं आप लोगों से यही कहूँगा कि आप लोग सावधान रहें, क्योंकि आपका जीवन और आपकी सिक्योरिटी दोनों अनमोल है। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए मैं आज्ञा दीजिए। नमस्कार, जय हिंद।